वेस्ट इंडीस के तेजगेदबाज अलजारी जोसम ने भारत और वेस्ट इंडीस के बीच चल रही तीन मैचों की वनडे स्रिंखला में जवरदस्त प्रदर्शन करके दिखाया है दरसला आईपिल की सवी फ्रेंचाइजियों की नजरे इस वनडे स्रिंखला पर टीकी हैं जो अगामी आईपिल मेगा उक्षन 2022 में भाग लेने वाले हैं दरसल अलजारी जोसेफ वी उनमें से एक लाड़ी हैं उनके अच्छे प्रदर्शन को देख भारत के पूर्व दिककच आफस्पीनर हरबचन सिंग ने भी ये बविश्यवानी की है कि ये मेगा उक्षन इलामी में बहुत महेंगे बिकने वाले हैं दरसल आपको बताते हैं बारतेकर के टीम के पूर्व आपस्पीनर अरबचन सिंग ने इस बात की भविश्यवानी की है कि वेस्टरंडीज के फॉर्म में चल रहे तेज गेंदबाज अलजारी जोसेफ अगामी आईपिल मेगा आउक्षन में करोडों के बिकने वाले हैं बच्ची ने शोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म ट्विटर पर ट्विट करते वे लिखा कि आईपिल मेगा आउक्षन दोजार पाइस में अलजारी जोसेफ करोड़ पती बनने वाले हैं इसका मतलब है कि इन पर अगामी में बहुत ही खातक गिंदबाजी की है उन्होंने स्रीज के पहले मुकाबले में कप्तान रोही शर्वा और पूर्प कप्तान विराट को लिजा से बलेवाजों का अपना शिकार बनाया था जो कि वाकई तारीफ के काबिल है वहीं शरंकला के दूसरे मुकाबले में तो उन इन पर फ्रेंचाइजी आगामी मेगा उक्षन निलामी में अच्छी बोलील लगा सकती है दरसल आपको बताते हैं कि 2019 के आईपिल में इस वेस्ट इंडियन तेज गेंदबाज अलजारी जोसब ने मुमबा इंडियन की और से अपना डेब्यू मुकाबला खेला था और तल साल 2019 के आईपिल में संराइजिस हैदराबाद और मुमबा इंडियन के बीच एक मुकाबला खेला गया था जिसमें अलजारी भी खेल रहे थे उस मुकाबले में इन्होंने इतना जबरदस प्रजर्शन किया था कि पूरा क्रिकेट जगत उन दिनों इनकी परफॉर्मेंस से हिल गया था अलजारी ने उस मुकाबले में 12 रंते कर 6 विकेट चटकाई थे जिसके चलते इन्होंन विपक्षी टीम हैदराबाद की बल्लेवाजी यूनिट की धच्चिया उड़ा जी थी बारहाल अलजारी जोसब एक वार फिर गजब की लाए में नजरा रहे हैं अब द हुआ हुआ है